Hello, welcome to Phoenix Educare. कुछ दिन पहले मैंने चैनल पे सर्वे लिया था, तो ये सर्वे था कि लैंग्वेज सब्जेक्ट के बारे में आप कितना सीरियस हो, आप कितना सीरियसली प्रिपेयर करते हो। बहुत लोगों ने उसमें वोट किया था, तो देखते हैं हमें क्या रिजल्ट मिला था सर्वे का। तो क्वेश्चन था, I hope you guys are also preparing for language subjects. तो इस वीडियो में मैं लैंग्वेजेस सब्जेक्ट्स पढ़ना क्यों पढ़ना क्यों Important है इसके बारे में बात करूँगा। सो, ये जो क्वेश्चन था इसमें ग्यारह सौ वोट मिले थे, जिसमें यस 79% लोगों ने हाँ बोला था कि वो पढ़ते हैं, और नो 11% लोगों ने, और ये जो मेंटालिटी होता है लैंग्वेजेस थोड़ी पढ़ने की कोई चीज़ होती है, तो अराउंड 10% लोगों ने बोला था। सो अराउंड 20%, 20% से ज़्यादा लोग बोल रहे थे कि वो सीरियसली नहीं पढ़ते। दूसरा क्वेश्चन था कि मराठी सब्जेक्ट में आपको डिफ़िकल्टी है क्या। बहुत सारे जो नॉन महाराष्ट्रियन बच्चे हैं जिनको मर, मराठी जिनकी मदर टंग नहीं है, तो वो वो प्रॉब्लम फेस करते हैं। सो अराउंड वन थाउजेंड लोगों ने वोट किया था, तो उसमें यस सेवेंटी फोर परसेंट लोगों ने हाँ बोला था कि वो लैंग्वेज वो मराठी लैंग्वेज में डिफ़िकल्टी फेस करते हैं, और नो ट्वेंटी सिक्स परसेंट ने बोला था कि मराठी सब्जेक्ट के बारे में मैंने एक वीडियो बनाया था अलग से कि मराठी का प्रिपरेशन आपको कैसा करना है, और ये जो वीडियो है वो आप इंग्लिश और हिंदी ये दोनों लैंग्वेजेस का जो सब्जेक्ट है उसमें अप्लाई कर सकते हो। जो भी मैंने बोला था वो स्ट्रैटेजी आप हिंदी के लिए भी अप्लाई कर सकते हो और इंग्लिश के लिए भी कर सकते हो। सो क्वेश्चन, तो वीडियो का नाम है how to score good marks in Marathi. अगर आप मेरे चैनल के कम्युनिटी सेक्शन में आओगे तो आपको ये लिंक यहाँ मिल जाएगा, तो सर्च भी करोगे अगर आप कि how to score good marks in Marathi, आगे Phoenix Educare डाल दोगे तो आपको ये वीडियो मिल वीडियो मिल जाएगा। तो ये जाके वीडियो देखो, इसमें मैंने डिस्कस किया कि कैसे आप मराठी को इम्प्रूव कर सकते हो और अब प्रॉब्लम फेस होगा आपको जो भी हो वो कैसे आप ओवरकम कर सकते हो। तो ये वीडियो ज़रूर जाके देखो, नहीं तो लास्ट में क्या होगा, आपके सब सब्जेक्ट्स में आपको अच्छे marks मिल जाएंगे लेकिन मराठी में आपको अच्छे marks नहीं मिलेंगे। बेस्ट ऑफ फाइव भी अगर होगा फिर भी कोई कोई स्टूडेंट्स मराठी में पास भी नहीं हो पाते, तो कुछ फ़ायदा नहीं है बाकी सब्जेक्ट में marks स्कोर करके। तो जाके ये वीडियो प्लीज़ देखो। उसके बाद एक वापस एक क्वेश्चन पूछा था कि अभी नीचे देखो सेवेंटी परसेंट से ज़्यादा लोगों ने बोला था कि वो लैंग्वेजेस का प्रिपरेशन करते, लेकिन ये क्वेश्चन देखो कि how many of you practice writing skills, कि जो राइटिंग स्किल्स होता है, एक सेक्शन होता है जिसमें letter writing, speech writing, dialogue writing ये सब होता है, या दूसरे भी टॉपिक्स होते हैं, तो ये कितने प्रैक्टिस करते हैं। तो यस 56% लोग बोल रहे हैं कि वो प्रैक्टिस करते हैं, नो 34%। और ये सब भी प्रैक्टिस कौन टॉपिक करता है, ऐसा किसी का मेंटालिटी होता है, तो 10%। सो अराउंड 44% लोग ये कुछ प्रैक्टिस नहीं करते। इसका मतलब क्या होता है, सीधा एग्जाम में जाते और क्वेश्चन आएगा तो सीधा ये लेटर राइटिंग, स्पीच राइटिंग अपने मन से लिखना चालू कर देते, तो उसका रिजल्ट क्या होता है कि marks कम मिलते हैं उनको। तो 56% जो भी कर रहे हैं प्रैक्टिस वो अच्छी बात है, लेकिन 40% से ज़्यादा, फोर्टी, अराउंड 45% लोग नहीं कर रहे, तो ये बहुत बड़ी गलत बात है। और 817 लोगों ने वोट किया था। तो ये प्रैक्टिस नहीं करोगे या लैंग्वेजेस को आप सीरियसली नहीं लोगे तो क्या प्रॉब्लम होगा, या लैंग्वेजेस में आपके marks कम होंगे तो क्या प्रॉब्लम होगा, ये बताने के लिए मैंने दो मेरे जो स्टूडेंट्स थे लास्ट ईयर या मेरे पहचान के जो स्टूडेंट्स थे उनके marks मैं आपको दिखाता हूँ, तो उसमें आपको समझ में आएगा कि उनके marks या उनके परसेंटेज लैंग्वेज के वजह से कैसे इफेक्ट हुए। चलो देखते हैं। हम ये दो स्टूडेंट के marks अभी कंपेयर करेंगे, तो स्टूडेंट वन, स्टूडेंट टू। अगर स्टूडेंट वन के marks देखो तो टोटल उसे बेस्ट ऑफ फाइव के हिसाब से 84.60% मिले थे और टोटल परसेंटेज अगर सिक्स सब्जेक्ट्स के मैं परसेंट निकालूं तो 80% मिले थे, 80.50। स्टूडेंट टू की बात करेंगे तो उसे 89% मिले टोटल, ये बेस्ट ऑफ फाइव के हिसाब से निकालेंगे तो, और टोटल परसेंटेज है 86.5। अगर अभी इसके इनके marks अगर हम कंपेयर करते हैं तो साइंस में स्टूडेंट टू को है 95 marks आउट ऑफ 100, साइंस में 94, मतलब ज़्यादा क्लोज, ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, एक ही marks का डिफरेंस है। अगर साइंस सोशल साइंस की बात करें तो इसे 95 marks है, इसे 88 marks है आउट ऑफ 100, इसे 97 marks है तो इसे मैथ्स में 93 marks है। मतलब अगर हम तीन सब्जेक्ट्स देखेंगे तो ज़्यादा फ़र्क हमें दिखेगा नहीं marks में, का क्लोज marks है एकदम, ज़्यादा भी कुछ फ़र्क नहीं है, एक दो मार्क का ही फ़र्क होगा। तो इनके परसेंटेज तो आपके हिसाब से एक जैसे ही होने चाहिए थे, तो क्यों पाँच परसेंट कम हुआ? तो इसका रीज़न है लैंग्वेजेस। कि अगर हम इस, इसकी बात करते हैं मराठी, मराठी में 86 marks मिले हैं 100 में से, हिंदी में 78, इंग्लिश में 72। मतलब अगर ये 89 के कैलिबर से बात करो तो हिंदी और इंग्लिश में marks कम है, फिर भी, फिर भी इसके लैंग्वेजेस में marks कम है। अगर और स्कोर करता किसी भी एक सब्जेक्ट में तो और परसेंटेज बढ़ जाते थे। फिर भी मराठी में 86 marks है, जो मेरे हिसाब से बहुत अच्छे marks है। अगर हम स्टेट बोर्ड की बात करते हैं तो 80 प्लस marks कभी भी अच्छे होते हैं, 80 प्लस भी आपको मिल जाएंगे तो बहुत अच्छे marks होते हैं। 80 प्लस मतलब आउट ऑफ 100, तो से 80 marks आपको खुद देना है और 20 marks का आपको स्कूल से marks मिलेंगे जो इंटरनल marks होते हैं। तो 20 में से 16 प्लस तो सभी को मिलते हैं, 15 प्लस तो किसी को सभी को मिलते हैं स्कूल के हिसाब से। तो बाकी आपको 80 में से marks स्कोर करना है, तो अराउंड आपको 60 marks तो स्कोर करना ही चाहिए 80 में से। अगर हम इसके marks देखते हैं तो मराठी में 60। अब इसका मेन रीज़न है, ये जो स्टूडेंट की बात कर रहा हूँ जिसे 60 marks मिले, ये नॉन महाराष्ट्रन है, और ये मराठी जिसको मिला है ये महाराष्ट्रन है, मतलब इसका मदर टंग मराठी है, इसका मदर टंग मराठी नहीं है, सो कम marks मिले हैं। तो 100 आउट ऑफ 60 है ये, 80 आउट ऑफ 60 नहीं है, 100 आउट ऑफ 60। हिंदी में भी 76 marks है आउट ऑफ 100। इंग्लिश में भी देखेंगे तो 68 marks है आउट ऑफ 100। तो इसका मतलब क्या है कि ये तीन लैंग्वेजेस के वजह से इसका जो टोटल परसेंटेज है इसके ऊपर इफेक्ट किया। मतलब eighty, six, sixty six marks, sixty eight marks मिले out of 100, 76 out of 100 और मराठी में 60 आउट ऑफ 100। मतलब ये तीन सब्जेक्ट कितने Important है आप इसके marks देख के समझ सकते हो। नहीं तो अगर इससे भी अच्छे marks मिलते तो इसके जितने ही परसेंटेज ऐसे मिलते या इससे भी ज़्यादा अच्छे परसेंटेज मिलते थे। तो लैंग्वेजेस का स्टडी करना बहुत ज़्यादा Important है। आपको ये एग्जांपल से समझ गए होंगे आप कि अगर नहीं करोगे तो अल्टीमेटली आपके जो फाइनल marks है उसके ऊपर इफेक्ट होगा। बाकी सब्जेक्ट का प्रिपरेशन करोगे, इसे इग्नोर करोगे तो अल्टीमेटली आपके फाइनल marks के ऊपर इफेक्ट होने वाला है। तो आप ध्यान में रखो जब भी प्रिपरेशन करते हो तो ये marks एक बार ध्यान में रखो कि नहीं तो आप इग्नोर करोगे। जैसे मैंने वो सर्वे लिया था तो उसमें दिख रहा था कि बहुत सारे लोग प्रिपरेशन ही नहीं कर रहे, एग्जाम के एक दिन जाके थोड़ा देखेंगे या फिर एग्जाम के डायरेक्टली एग्जाम में जाके लिखेंगे। तो आपको प्रिपरेशन करना बहुत ज़रूरी है, नहीं करोगे तो प्रॉब्लम होगा, होगा।
सो आई होप आपको ये Important समझ गया होगा। ये मेरा लास्ट वीडियो है इस टॉपिक के ऊपर, बार बार मैं आपका, आपको तंग नहीं करने वाला हूँ। तो ये बताना चाह रहा था कि कैसे इसका स्टडी करना लैंग्वेजेस का Important है और नहीं करोगे तो कैसे आपके marks के ऊपर इम्पैक्ट होगा। I hope this video will be helpful. Thank you for watching.